दोस्तों, अगर आप भी विराट KOHLI और महेंद्र सिंह धोनी को महान खिलाड़ी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, पहले दो टेस्ट मैच के बाद अब बाकी बचे तीन टेस्ट मैचों में भी किंग KOHLI ने लिया है अपना नाम वापस, तो करोड़ों भारतीयों के पैरों तले जमीन खिसक गई है। यहां तक कि अब खुद भारत के कई बड़े-बड़े दिग्गजों ने virat kohli को इस मुद्दे पर लताड़ लगाते हुए जो कहा, उनकी बातें सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे। तो आखिर virat kohli के सीरीज से बाहर होने पर क्या कुछ रहा? rohit sharma से लेकर dhoni और Gambhir जैसे दिग्गजों का रिएक्शन, इन सब के अलावा किसने लगाई है KOHLI को लताड़, किसने दिया है virat kohli का साथ, किसने विराट के फैसले को ठहराया सही और किसने उन्हें ठहराया है दोषी। सभी दिग्गजों के बयान तो हम आपको दिखाएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है dhoni, rohit और KOHLI में कौन सबसे महान कप्तान है? अपनी राय में नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। दोस्तों, इंडिया इंग्लैंड के बीच पांच टेस्ट मैचों की रोमांचक सीरीज एक एक से बराबरी पर खड़ी है, जिसके बाद तीन टेस्ट मैच अभी भी शेष है। ऐसे में टेस्ट सीरीज के बाकी बचे तीन मुकाबलों के लिए नौ फरवरी को भारतीय टीम का ऐलान हो सकता है। इस टेस्ट मैच की शुरुआत से पहले टीम इंडिया की मुश्किल बढ़ गई है। टीम इंडिया के स्टार बल्लेबाज virat kohli के तीसरे और चौथे टेस्ट मैच में खेलने पर संशय बना हुआ है। एक रिपोर्ट के मुताबिक पांचवीं KOHLI टेस्ट मैच के लिए भारतीय टीम के साथ जुड़ेंगे। शुरुआती मुकाबलों में अनुपलब्ध रहे virat kohli अगले तीन मुकाबलों से भी बाहर रह सकते हैं, जो भारतीय टीम के लिए सबसे बड़ा झटका होगा। इस सीरीज का तीसरा मैच पंद्रह फरवरी से राजकोट में खेला जाएगा, जबकि दूसरा मुकाबला रांची में होगा। वहीं अंतिम मुकाबला सात मार्च को खेला जाएगा। जहां virat kohli के बिना इंग्लैंड से चुनौती लेना टीम इंडिया के लिए किसी अग्नि परीक्षा से कम नहीं रहने वाला है। आपको बता दें, इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज शुरू होने से पहले बाईस जनवरी को विराट हैदराबाद में टीम से जुड़े, लेकिन उसी दिन उन्होंने निजी कारणों का हवाला देकर अपने को पहले दो टेस्ट मैच के लिए अनुपलब्ध बताया। वह उसी दिन हैदराबाद से वापस लौट गए। बीसीसीआई ने इस संबंध में बयान भी जारी किया। अभी भी यही माना जा रहा है कि निजी कारणों के चलते विराट अगले दो टेस्ट मैच में भी नहीं खेल पाएंगे। इसको लेकर कई तरह की अफवाहें भी सामने आई हैं। धाकड़ बल्लेबाज virat kohli की पत्नी अनुष्का शर्मा दूसरी बार मां बनने वाली हैं। इस बात की जानकारी KOHLI के दोस्त एबी डिविलियर्स ने भी दी थी। हालांकि बाद में उन्होंने इस खबर को झूठी करार दिया, लेकिन अब इसके बावजूद भी विराट दूसरे और तीसरे टेस्ट के अलावा पांचवें मुकाबले से भी बाहर हो सकते हैं। इसके अलावा एक रिपोर्ट में इस बात का भी दावा किया गया है कि विराट के पांचवें टेस्ट पर बीसीसीआई ने कोई फैसला नहीं किया है, यानी कि वह लगभग बाहर ही माने जा रहे हैं। इस खबर पर जहां उनके चाहने वालों को दिल टूट गया है, वहीं कई बड़े-बड़े भारतीय दिग्गज भी KOHLI से खुश नजर नहीं आ रहे। सबसे पहले टीम इंडिया के कप्तान rohit sharma का बयान निकलकर सामने आया। उन्होंने कहा, KOHLI का ना होना हमारी ताकत को आधा कर देता है। वह एक दिग्गज खिलाड़ी है, उनके बिना खेलना बहुत मुश्किल है, लेकिन आप कुछ नहीं कर सकते। वह अपनी फैमिली को अपनी टीम और देश से ज्यादा महत्व देते हैं, इसमें कोई भी बुरी बात नहीं है। हम सब उनके अच्छे और बुरे वक्त में उनके साथ हैं और उनके बिना हम आगे भी खेल सकते हैं। ये बात हमने पहले साबित की है और हम दोबारा भी साबित करेंगे। वहीं बीसीसीआई के पूर्व सेक्रेटरी सौरव गांगुली ने कहा, विराट गलत कर रहे हैं, उन्हें लगता है कि वह टीम से बड़े हो गए हैं, वह अपनी मनमानी कर सकते हैं, हम सब उनका सम्मान करते हैं, उनकी प्राइवेसी की रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन जब टीम को आपकी जरूरत है तो आपको उस वक्त मौजूद रहना चाहिए, चाहे आपके निजी जीवन में जो कुछ भी हो रहा है, देश पहले आता है, बाकी चीजें बाद में। यही भारतीय क्रिकेटर और हर एक भारतीय की निशानी है, लेकिन KOHLI अपनी जिम्मेदारियों से पीछे हट रहे हैं। यहाँ तक कि गॉड ऑफ क्रिकेट सचिन तेंदुलकर ने कहा कि KOHLI के फैसले की सभी रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन आप चाहे कितने भी बड़े खिलाड़ी बन जाए, आपको अपने देश और अपनी टीम को कभी नजरअंदाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि इन्हीं की वजह से आप आज उस मुकाम पर हैं जहां आपको पूरी दुनिया जानती है। वर्ल्ड कप के बाद आप लगातार टीम से बाहर चल रहे हैं, बिल्कुल भी सही नहीं है। आपको अपनी टीम को महत्व देना पड़ेगा, यह एक महान खिलाड़ी की निशानी है। वहीं गौतम गंभीर ने बयान देते हुए कहा, हम सब चाहते हैं कि आप अपनी फैमिली के साथ रहें, लेकिन यदि आप सभी काम छोड़ करके अपने परिवार के साथ समय बिताने लगेंगे तब तो हर कोई केवल छुट्टियां ही मनाता रह जाएगा। KOHLI को यह समझना चाहिए वह टीम इंडिया की बैकबोन है और लगातार वह टीम से बाहर है। ना उन पर वर्कलोड इतना अधिक आ रहा है, ना उन पर कोई दबाव है, फिर उन्हें इतना अधिक आराम करने की क्या जरूरत है, पता नहीं उनके मन में क्या चल रहा है। मुझे लगता है कि अगले तीन टेस्ट मैचों में वापस आना ही सही फैसला रहेगा। जी हाँ दोस्तों, ये सभी KOHLI नाराज दिखे तो वहीं dhoni का भी कहना है नेशनल ड्यूटी के समय पर टीम से बाहर रहना गलत है, लेकिन हो सकता है KOHLI की कोई मजबूरी हो। उन्होंने अब तक कोई भी आधिकारिक कारण नहीं बताया है। हमें उनकी परिस्थिति को समझना चाहिए। उससे अपना पूरा जीवन भारत देश और भारतीय क्रिकेट टीम के नाम किया है। कभी-कभी कुछ मजबूरियां होती हैं जिससे वजह से आप टीम के साथ नहीं जुड़ सकते। यही समय है जब आप विराट पर भरोसा जताएं और उनके साथ खड़े रहें। जी हाँ, इन सभी दिग्गजों ने virat kohli की गैर मौजूदगी पर अलग-अलग राय दी है, लेकिन अब आपको क्या लगता है KOHLI को आगामी तीन टेस्ट मैचों के लिए टीम इंडिया में वापसी करना चाहिए या नहीं? अपनी राय में नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए।
दोस्तों, दूसरे टेस्ट मैच में शानदार जीत के साथ भारतीय टीम को मिली बड़ी खुशखबरी। टीम के अंदर लौट आया भारत का सबसे बड़ा खिलाड़ी। जी हां दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आपने, भारत और इंग्लैंड के बीच टेस्ट सीरीज खेली जा रही है, जिसके दूसरे मैच में भारतीय टीम की जीत के बाद बीसीसीआई ने भारतीय टीम को बड़ी खुशखबरी दे दी है। इस दौरान भारतीय टीम के अंदर दिग्गज मैच विनर खिलाड़ी की एंट्री हो चुकी है, जिसके आ जाने से अब भारतीय टीम का मनोबल काफी ज्यादा बढ़ गया है। तो आखिर कौन है वो खिलाड़ी जिसकी एंट्री रातों रात तीसरे टेस्ट मैच से पहले भारतीय टीम के अंदर हो चुकी है, ये तो आपको बताएंगे ही, तो जानने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, rohit sharma, viratkohli और महेंद्र सिंह dhoni में से कौन है महान खिलाड़ी और कप्तान? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, भारत और इंग्लैंड के बीच पांच मैच की टेस्ट सीरीज खेली जा रही है, जिसका पहला टेस्ट मैच भारतीय टीम अट्ठाईस रन से अपने हाथ से गंवाया और दूसरे टेस्ट मैच के अंदर भारतीय टीम ने वापसी करते हुए एक सौ छह रन से जीत दर्ज की। ऐसे में भारतीय टीम को इंग्लैंड के खिलाफ तीसरा टेस्ट मैच राजकोट के मैदान पर पंद्रह फरवरी से खेलना है, जिसके लिए दोनों टीमें पूरी तरीके से तैयार हैं। इस दौरान भारतीय टीम इस सीरीज में बढ़त बनाने के लिए जीत दर्ज करने के इरादे से मैदान पर उतरेगी, तो दूसरी तरफ इंग्लैंड की टीम भी भारत को दबाव में डालने के लिए जीतने के इरादे से मैदान पर आएगी। हालांकि भारतीय टीम की तरफ से अंतिम तीन टेस्ट मैच के लिए टीम का ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन अब अचानक से भारतीय टीम को बड़ी खुशखबरी बीसीसीआई ने दे दी है, जहां पर बीसीसीआई ने भारतीय टीम के अंदर भारत के सबसे बेहतरीन खिलाड़ी की एंट्री राजकोट में खेले जाने वाले तीसरे टेस्ट के लिए कर दी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, भारतीय टीम की तरफ से पहले दो टेस्ट मैच की टीम का ऐलान पहले ही हो गया है, जहां पर virat kohli को भी टीम में खेलने का मौका मिला था, लेकिन virat kohli ने घरेलू कारण का हवाला देते हुए पहले दो मैच के अंदर अपना नाम वापस ले लिया। ऐसे में अब अगले तीन मैच में उनकी टीम में शामिल होने की संभावना कम बताई जा रही है, लेकिन अब बीसीसीआई ने भारतीय टीम को सबसे बड़ी खुशखबरी दे दी है। उन्होंने भारतीय टीम के महान बल्लेबाज virat kohli की एंट्री भारतीय टीम के अंदर रातों रात कर दी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि virat kohli ने जिस घरेलू कारण का हवाला देकर नाम वापस लिया था, अब खुद विराट KOHLI ने आगे आकर मैच में शामिल होने की बात कही है, जिसके चलते ही खबर सामने आ रही है कि विराट KOHLI को तीसरे टेस्ट मैच के अंदर भारतीय टीम की तरफ से खेलने का मौका मिलेगा, जो टीम के मुख्य खिलाड़ी भी साबित हो सकते हैं। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, इंग्लैंड के खिलाफ तीसरे टेस्ट मैच के अंदर विराट KOHLI की एंट्री हो सकती है या नहीं? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, भारत और इंग्लैंड के बीच पांच मैच की टेस्ट सीरीज खेली जा रही है, जिसकी पहले टेस्ट मैच में भारतीय टीम ने हैदराबाद के मैदान पर अट्ठाईस रन से हार का सामना किया था और इसके बाद दूसरे मैच में भारतीय टीम ने पलटवार करते हुए विशाखापट्टनम के मैदान पर एक सौ छह रन से जीत दर्ज करी। ऐसे में भारतीय टीम सीरीज में बराबरी पर है और अब अगला मुकाबला पंद्रह फरवरी से खेला जाने वाला है, जो राजकोट के मैदान पर होगा। तो आइए इस मैच में दोनों टीम के कंफर्म प्लेइंग इलेवन के बारे में आपको बताते हैं। सबसे पहले इंग्लैंड की टीम के बारे में बात करें तो इंग्लैंड की टीम की तरफ से ओपनिंग करने के लिए जैक क्रॉली और बेन डकैत खेलते हुए दिखाई देंगे, तो वहीं तीसरे नंबर पर ऑली पॉप खेलते दिखाई देंगे। साथ में चार नंबर पर जो रूट खेलेंगे, तो वहीं पांच नंबर पर विकेट कीपर बल्लेबाज जॉनी बेयरस्टो को खेलने का मौका मिलेगा। साथ में छह नंबर पर कप्तान बेन स्टोक्स खेलते हुए दिखाई देंगे। साथ में सात नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए बेन फॉक्स को खेलने का मौका मिलेगा, जो विकेट कीपिंग की भूमिका भी निभा लेंगे। इसके अलावा ऑलराउंडर के रूप में रेहान अहमद को खेलने का मौका मिलने वाला है, जो स्पिन गेंदबाजी भी करेंगे। इसके अलावा स्पिनर के तौर पर टॉम हार्टली और शोएब बशीर को खेलने का मौका मिलेगा। साथ में तेज गेंदबाज के तौर पर जेम्स एंडरसन को खेलने का मौका मिलने वाला है। तो वहीं भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करें तो कप्तान रोहित शर्मा ने सबसे पहले ओपनिंग करने के लिए अपने आप को शामिल किया है, जिन्होंने अभी तक कुछ खास कमाल नहीं किया है, लेकिन कप्तान होने के नाते उन्हें उनको टीम के अंदर सबसे पहले शामिल किया गया है। इसके अलावा कप्तान रोहित शर्मा ने अपने जोड़ीदार के रूप में yashasvijaiswal को शामिल किया है, जिन्होंने पिछले मैच में दो सौ नौ रन का योगदान दिया था। ऐसे में आप एक बार फिर उनको टीम में खेलने का मौका दिया गया है। तो वहीं कप्तान रोहित शर्मा ने सलामी जोड़ीदार के अलावा तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करने के लिए shubmangill को एक बार फिर शामिल किया है, जिन्होंने पिछले मैच में शतक लगाकर भारत को जीत दिलाई थी। ऐसे में एक बार फिर इनके ऊपर बल्लेबाजी करने की जिम्मेदारी है। इसके अलावा इनका साथ देने के लिए कप्तान रोहित शर्मा ने चार नंबर पर रजत पाटीदार को टीम से बाहर का रास्ता दिखा दिया है और बताया कि virat kohli उपलब्ध रहते हैं तो उनको टीम के अंदर खेलने का मौका मिलेगा, जो टीम के लिए मुख्य भूमिका निभा सकते हैं। इसके अलावा कप्तान रोहित शर्मा ने पांच नंबर पर बल्लेबाजी करने के लिए श्रेयस अय्यर को बाहर का रास्ता दिखा दिया है और उनकी जगह पर klrahul को शामिल किया है, जो चोट के चलते अगर वापस आते हैं तो उनको खेलने का मौका मिलेगा। इसके अलावा विकेट कीपर के तौर पर कप्तान रोहित शर्मा ने के एस भरत को बाहर करते हुए ऋषभ पंत की एंट्री टीम में करा दी है। दरअसल श्रीकर भरत कुछ खास कमाल करने में असमर्थ रहे हैं, ऐसे में अब उनकी जगह पर टीम के अंदर ऋषभ पंत को खेलने का मौका मिल गया है। इसके अलावा इनका साथ देने के लिए रोहित शर्मा ने ऑलराउंडर के रूप में रविचंद्रन अश्विन और axarpatel को शामिल किया है, जो बेहतर गेंदबाजी और बल्लेबाजी कर सकते हैं। इसके अलावा भारतीय टीम के लिए kuldeepyadav स्पिन गेंदबाजी करते हुए दिखाई देने वाले हैं। साथ में तेज गेंदबाज के तौर पर जसप्रीत बुमराह को आराम देने के साथ मोहम्मद शमी की एंट्री टीम के अंदर हो चुकी है।
जो फ़िलहाल लंदन के इलाज के बाद टीम में शामिल हो रहे हैं। ऐसे में अगर वो उपलब्ध रहते हैं तो उनको खेलने का मौका मिलेगा। इसके अलावा इनका साथ देने के लिए मोहम्मद सिराज की एंट्री mukeshkumar की जगह पर होगी, जो टीम के अंदर मुख्य भूमिका निभा सकते हैं। ऐसे में अब इन ग्यारह खिलाड़ियों के साथ कप्तान रोहित शर्मा इंग्लैंड के खिलाफ तीसरे टेस्ट मैच में जीतने के लिए मैदान पर उतरने वाले हैं और भारतीय टीम को तीसरे मैच में जीत दिलाकर सीरीज में बढ़त भी दिलाएंगे। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इंग्लैंड के खिलाफ तीसरे टेस्ट मैच में भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें।
दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, भारत और इंग्लैंड के बीच पांच मैचों की टेस्ट सीरीज खेली जा रही है, जिसके दो मैच समाप्त होने के बाद आईसीसी के टेस्ट रैंकिंग सामने आई है। इस दौरान भारतीय टीम के महान तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह टेस्ट के नंबर वन गेंदबाज दूसरे टेस्ट में छह विकेट लेने के साथ बन चुके हैं और जसप्रीत बुमराह भारत के पहले तेज गेंदबाज बने हैं जिन्होंने टेस्ट में नंबर वन रैंकिंग हासिल की है। साथ ही में जसप्रीत बुमराह दुनिया के सबसे पहले गेंदबाज बन चुके हैं जिन्होंने तीनों फॉर्मेट के अंदर नंबर वन होने का काम किया और ऐसे में बुमराह के नंबर वन गेंदबाज आईसीसी रैंकिंग में बन जाने के बाद हर तरफ से उन्हें बधाई मिल रही है।